जहें साथियों, आज हम आपके समने बात करेंगे, कि जो रिट में परिक्षा होनी है, खासका अगर रास्थान की बात करें, तो रास्थान में फिर से एक बार सच्च भड़ती परिक्षा की बहार आई गें, तो लेकिन इस बार क्या-क्या बड़े बदला हुए हैं, क्या-क् इसके सेल्बस में परिवर्तन हुआ है, कि आपको नया देखने को मिलेगा, और साथी साथ, उन अभ्यर्थियों का, जिन्होंने इसके पहले परिक्षा फॉर्म भरा था, परिक्षा रद्ध कर दिया गया, या किसी प्रकार गॉर्मेंट की गल्ती थी, या भ्यर्थियों की गल्ती थी, उसका क्या हल निकला, और अभी की बार एक से ठमार करने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा, क्या उत्तर परिक्षा रह गई है, क्या इसके बाद फिर से एक सिच्चो बढ़ती परिक्षा होगी, आईए एक एक करकर इन सभी बातों पर प्रकाश जालते हैं, औ और सभी प्रश्णों के जबाब हम आपके साथ खोशते हैं, और हाँ ध्यान रहें कि इस बार परिक्षा की तहरी आपको अपने साथ बहतर तरीके से करनी होगी, क्योंकि अभी की बार हर हाल में एक सिर्थ आपको रजस्थान में जाकर लेना है, आईए एक ही करके देखते के रूप में हमारे आपके सामने आ चुका है, और जिसका लिंक आपको यहां पर राजस्थान, बोर्ड, गुवर्मेंट डाट पर मिल जाएगा, पसाथ इसके बारे में कुछ महत्तपूर जान कर लिए है, कि यह एक पतता परिक्षा ध्यान रहें, बहुती इंपॉर्टें रिट के बात करें, तो जो लेबल फर्स्थ है और लेबल सेकेंड है, इन दोनों के लिए यह पतता परिक्षा रहेंगा, इस पतता परिक्षा के बाद आपकी जो अगली परिक्षा होगी, वह एक भरती परिक्षा होगी, आईए अब उस बारे में भी हम लोग एक एक करके जानते हैं एक सवाल आपके मुन में आता है कि क्या जो सीटेट या यूपिटेट पास हैं क्या वह भी रिट परिच्छा देंगे या उसके लिए भी उन्हें या परिच्छा में सम्रित होना होगा आई एक एक करके हम इस सभी बिंदों पर आपके साथ मिलकर प्रकाह डालते ह जैसे शीटेट पास है या आप यूपिटेट पास है या जिस राज से आप है उस राज की परिच्छा पास है तो फिर भी आपको रिट देना होगा कि राजस्थान के जो पतता परिच्छा है उसमें आपको उत्रण होना होगा यह परिच्छा सिर्फ एक सिर्फ पतता परि जीएगा उप्तर रीड परिख्षा आवेधन प्रक्रिया मापदन इक एक करकेस के बारे में जानते हैं बैफ्षाइट आणलाइन माने कब से आप इसका आवेधन कर सकते हैं तो याद रहें सभी लोगा आवेधन कर सकते हैं चैया वह राजस्थान के हो चाये किसी भी भारत क कि किसी भी राजशेयों वह बात के नागरिक हों तो वह यहां आवेदन कर सकते हैं और यहां पर देखेंगे 18 अप्रेल 2022 से आवेदन प्रक्रियाश शुरू हो जाएगी और जो आपके लिए 18 मई मतलब एक महिने तक आपका आवेदन होगा हम्यू के हैं तो 30 दिनों तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और आवेदन सुल्ख जमा करनेंगे जो तिति है वह 18 तारिक से लेकर यहां पर हम देखेंगे तो 13 माई तक है कि बैंकों सुल्ख जमा करने के तिति कोसिस करिएगा कि समय से पहले फॉर्म बनने का और समय से पहले इसका फीस कटाने का या चाला बात यह सबके मन में आता है इसेर रिट की परिच्छा कब होगी तो ध्यान रहें रिट की परिच्छा आपको 23 जुलाई और 24 जुलाई मनें 23 जुलाई 24 जुलाई सनी वार और अपकी परिच्छा के अंदरों पर होगी और आयोजन की जो तिति है वह 24 तारिक रखी गई है और यह दि किसी में कोई समस्या होती है तो तित्थी को आगे बढ़ा जा सकता है। यहां पर परिच्छा दो पालियों होगी, पहली पाली जो होगी, वह 10 से 12,5 गंडे का पेपर होगा, 150 मिनट का होगा, दो तित्थी पालियों जो होगी, तीन से 5,5 बाजे तक माने परिच्छा जो होगी, वह 150 मिनट की होगी, कित्ते मिनट की होगी, 150 मिनट की यह परिच्छम होगी, आई इसके बाद और इससे जुड़े हुई महत्दपुर जानकारी हम लेते हैं, ध्यान रहे, सीटेट है, यू जो इतनी जल्दी परिच्छा होगी, मतलब आपके पास समय कम बचा है, अगर आप ध्यान से देखेंगे, आपके पास कुल मिलाकर, तीन महीने का समय बसता है, क्योंकि 18 महीं तक आप अवेधन करेंगे, फिर जून के बाद जुलाई में आपकी परिच्छा होनी है, अगर ह अगर नोट्स चाहें, एल милли बेट्स के हम अपको मिल जाएंगे, घर बैठे, रीट के, में राजय स्थान से हो, चाहर उत्त्र कंदेश्हे हो, बियार राशक हो, किसी भी राजय से हो, चाहर राजय स्थान से भी हो, आप खर बैठे, अपने नोट्स पराप्त कर सकते हैं मेरे पास जो समय होगा मैं आप सभी के लिए यह निशुल क्लासे देशित मिराशित में लेकर आता रहूंगा अब हम बढ़ते हैं इसके आगे के जो महत्तपुन बिंदू है उन पर हम आपका ध्याना कर्शित करते हैं अब यहां पर इच्छा प्रारामनेस पहले पहुचना इस सामाने सूचना क्या क्या है तो यहां परिच्छा कॉन आवेजन कर रहेगा उसके बारेम दिया गया है ओनलाइन आवेधन प्रक्रिया कैसे होगी तो आई यहां परिच्छा जो है यहां केवल ऑनलाइन मूड में स्विकार की जाएगी अगर कोई बैक्त यह चाहें कि ओ आपको बैंकों के मातिम से अगर परिच्छा सुल्क की बात करें तो यहां पर ध्यान दोनियों की बात हैं कि आवेदन सुल्क के रिच लेवल टू वर्स 2021 के आवेदक को कोई सुल्क नहीं लिया जाएगा ध्यान रही है बाते आप सभी के लिए महत्त्यपूर्ण है और जन्न ही हो गयर उनसे यहां पर किसी प्रकार का कोई सुल्क नहीं लिया जाएगा ठीक है अब हम और आगे बात करते हैं यहां पर देखते हैं सुल्क से समधित कुछ महत्त्यपूर्ण बिंदू जैसे प्रथम अस्तर हैं जैसे आप ध्यान दीजेगा कि बैंक के माध्यम से आपको चलान या सुल्क जमा करना है प्रथम अस्तर के लिए कर बात करें तो दूती रीट 2021 के जो आवेदन करते हैं साड़े 500 रुपया लेकिन अगर दूती अस्तर अगर आपने पहले से आवेदन करके रखा ह रिट 2021 के जो रद हुआ है उसके लिए कोई आवेदन सुल्क नहीं होगा अगर अस्तर दूती 2021 को छोड़कर आप करेंगे तो 550 रुपया अगर दोनों आवेदन करते हैं प्रथम और दोनों अस्तर दोनों नवीन आवेदन है आपके साड़े 700 रुपया आवेदन सुल्क अविस्सक है दोनों के लिए अलग अलग योगता है उसके लिए भी हम आपसे मिलकर आगे बात करने वाले हैं इसकी पीडियाफ आपको टेलिग्राम पर मिल जाई कुछ लोगों के मन में आ रहा होगा सर इसकी क्लास हमें कहां से मिलेगी हम आप एके करके हम इन सभी की बार आपके नाम है पिता के नाम है वही आपका माना जाएगा उसी क्यादा पर आपका फॉर्म भरा जाएगा तो इसलिए ध्यान दीजेगा कोई तुटी ना होने पाई ठीक आगे में बात करते हैं पर रिड़ दोजारे कैस्ट लेवल टूमें जो आगे दन सरप्थम जो पुर कैसे अभेदन करना है और लेकिन एक बात जो आप लोग को यहां पर जानना है जो इसके बारे हम लोग चर्शा करने जा रहे हैं कि रिड़ दोजार एकईस में बैस में बैटने की नियुंत्तब से अच्छी यूविता क्या क्या होगी रास्ताने देपक पत्ता परिच्छा और डियलेर्ट उनके लिए बेट के लिए इन सभी के लिए आपको क्लियर हो अगर प्रात्मिक अस्तर की बात करें तो 50% अंकों के साथ उच्छतर माध्यमिक या प्रार्यमिक सिच्छा साथ में द्यू वर्शी डिप्लोमा हो जिससे किसी भी नाम से जाना जाता हो और उत् साथ माध्यमिक संक्छों चार वर्शी प्रार्यमिक सिच्छा सास्त में असना तक हो ठीक है यहां पर मतलब यहां पर यहां पर इसकी बात किया रहे है उत्रपरिस के लिए तो आगे हम देखते हैं पर फिर पचार परशेणंगों के साथ क्यों अचेए यहां पर देखें इस्पेशल एजुकेशन वह भी हो सकते हैं द्यूशी डिप्लोमा किसी भी नाम से हो आप कर सकते हैं असना था कि प्रादमिक सिच्छा में किसी भी नाम से हो अगर हम चाह सी आड़ तक के लिए बात सकते हैं उसके बलवा future стороны बिसमें इसमें ले सकते हैं आई हम आगे चलते हैं और उसके बाद में जो अधवपातता परिच्छा उसके बारे में आप जिगर किया गया है एक एक करके हम सारे बाता को देख लेते जो आपके परिच्छा में है यहाँ उसके जो परिच्छा की गए इसके पहले जो परिच्छा हुआ था उसके जो परिच्छा हुआ था उसके पूरी परिझचा तारी करना होолоी साथ यह भी यार स्टाइब इसके बाद जो अगला चलण होगा इसका चक्षापर हैर और माको सुपपरेट अगर मने तो इसकी लिए भी आपको तारी करना होगा इसमें अगर हम सीडिपी की बात करें ह TV सद्ट repaired kilo J उसके बाद आगर हम बात करे तो आप का जम मैतमेटिक अड है और आपका रास्तारिशन मिला कर भी है से Scriptures आएंग़ इस परकार यहां पर 150 नमबर की पश्णोंगे साथ साथ इनके सिच्छन विधियां भी होंगी तो यहाँ छोटा मोटा तरह से आपका जो पाठिकरम था हो मैंने बता दिया विस्तित पाठिकरम के लिए हम एक एक रम से वीडियो बना देंगे जहाँ पे आपको राजस्थान से समधी सभी क्लासेज आपको मिल लाएंगी और इसकी नोट्स भी आपको मिल लाएंगी जो घर बैठे आप प्राप्त कर सकते हैं यह सभी नोट्स आप घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं रिट के लिए और आपने देखा होगा रिट परिच्छा में पिछली बार जो इलर निवे दुर्गेश्टी नोट से आपको लिए के लिए काफी महत्तपूर योगदान दी है जहां पर हम लोगों ने देखा चाहिए पर फर्स्ट हो चाहिए सेगंड हो इन दोनों का जो समय है वो देखिए धान से देखेगा परिणियर के बाद आपके साट प्रस्ट की बात करें अगर जैसे से साट प्रस्ट होंगे और अगर आप मैत साइंस हैं है तो यहां से भी साट इस प्रकार हम ने देखा फूल बहुवी कल्पी प्रस्ट होंगे एक सोपचास प्रस्टन एक सोपचास अंकों अभी तक इसमें नगरत्मक अंक कोई प्रावधान नहीं है तो आप लोग जितने भी साथ इस वीडियो को देख रहे हैं अपने सभी शाथियों को इस वीडियो को शेयर कर दीजेगा उसके बाद अगर आपके मन में यहां से कोई प्रशना आ रहा हो कोई शवाल आ रहा हो तो पूछ सकते इसके बाद इससे जुड़े हुए जो महत्यपूर्ण पत्ते कौन-कौन से टॉपिक पढ़नी है कौन-कौन से टॉपिक नहीं पढ़नी है हमार्षित कैसे भरना है एक एक करके करमा रूप से हम आप लोग को बता हो लेंगे ताकि आपको किसी प्रकार भी कोई दिक्कत ना हो यहां पर एक महत्यपूर्ण है कि रेट के लिए नियूंतम पुत्रणांग क्या होगा तो सामान अगर अरचित की बात करें तो यहां पर साथ परसेंट है जो अधर इस्टट से देने के लिए जाएंगी ने देखा कि और बाकी के लिए बीसी के लिए आप बच्पन दोनों है और समस्तर सेड़ी के विधवा यों परिपकता मैला बुद्पूर्शनिक के लिए बचास है दिव्यांग निसक्त जंद सेड़ी में उनके लिए 40 परसेंट है और सहर्या जन जाती के लिए 30 है तो नोट साथ घरबेटे प्राफ कर सकते हैं जहांस आपके परिच्छा में सीधे सीधे सवाल पूछे आते हैं और बहुत सारे पश्न बैंक आप पैसे मिलेंगे जो रिट के परिच्छा में आपको खुब हो नोट में होंगे यहां पर आवश्यक निर्देश है उसे बहली बा सब्सक्राइब करेंगे तो आपको सब्सक्राइब करेंगे तो आपको सारी जयनकारी रिट से समाधित मिल जाएगी जी हां सभी जयनकारी नोट की आपको घर बेठे मिल जाएगी उसके अलावा भी एक नमबर है आप शायद देख सकते हैं 73,5,7,90,12 जी हां लेबल फर्स्ट, लेबल सेकेंड दोनों के नोट से यहां पर आपके लिए उपलग है ठीक है आप सभी को बहुत-बहुत धन्यव बश्ट आफ लगए जय हिंद्य, जय भारत इसके साथ आप हमारे online classes जॉइन करके भी सारी तयारी कर सकते हैं क्यूंकि अबकी बार एक सीट हमारी online classes में practice sheets, model paper, online live और recorded session और PDF notes भी e-learning with Durkesh का app प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और शुरू कीजे अपनी learning journey अधिक जानकारी के लिए call करें 630-63-44-367, 735-179-012 क्या आप भी सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं?